हमारा परिवार, घर परिवार शुर्ग कैसे वने अभी तक आपने सुना हैं कि शुर्ग मृत्तु हो जाने के बाद मिलता है शुर्ग मृत्तु हो जाने के बाद सिर्फ एक पेन और कागज से या प्रिंट से लिखा जाता है मिलता नहीं है मृत्यू होने के बाद किसने सुर्ग को देखा है आज तक किसी ने नहीं देखा है सिर्फ एक कलपना है इसलिए जीते जी सुर्ग को को देखना चाहते हैं और सुर्ग और आनंद से जीवन जीना चाहते हैं आप उसके निर्माता है आप उसके निर्माता है शुरुवात आपको करना है अपने जीवन को आपको बदलना है अपने ववहार को आपको बदलना है यदि आपका ववहार सुन्दर है तो आपका घर स्वर्ग बन जाएगा घर स्वर्ग बनता है ववहार से आचरण से मधुरवार्णी से पैसा से घर स्वर्ग नहीं बनता है क्यों कह रहा हूँ जिसके पास बहुत पैसे हैं वो भी रात में सोते हैं तो करवटे बदलते बदलते रात बित जाती है निंद नहीं लगती है और जितने भी मेडिकल में जो निंद की गोलिया बिकती है वो बड़े लोग ले जाते है गरीब लोग नहीं ले जाते है दिल्ली जैसे सहरों पे चले जाएंगे जुग्गी जोपड़ी में रहते है रोड में रोड में डिशनल हाईवे में बगल में सोय रहेंगे राद भार गाड़िया चलती रहती है भर भर की आवाज आती रहती है लेकिन जब रात में सोते हैं तो सिधा सुबा उड़ते हैं करवटे बदलते नहीं रह जाते हैं लेकिन जिसे हम पढ़े लिखे लोग कहते हैं समझदार कहते हैं पैसे वाले लोग कहते हैं जिसके पास रहने के लिए मकान है, कपड़ा पहने के लिए कपड़ा है और भोजन के लिए अन्न की वैस्था है पूरी, वैसे लोग करवटे बदलते रहते हैं, निंद से उठने के बाद देखते हैं कि हम रात भर सोही नहीं पाएं। अच्छी निंद की निशानी क्या है? अच्छी निंद की निशानी ये है, जिस बिस्तर में आप सोय रहेंगे, उस बिस्तर से सुबा उठेंगे, तो उठने के बाद कोई आपके बिस्तर को देखे, तो लगे महसूस हो कि इस बिस्तर में कोई नहीं सोय है, आपके बिस्तर पे कोई सोया ही नहीं है बिस्तर साप सुथरा सिकन नहीं और कुछ लोग ऐसे सोते हैं बिस्तर पे सोएंगे बेड़ सिट अलग किनारे चला जाएगा तकिया अलग किनारे चला जाएगा पैर अलग किनारे चला जाएगा राद भर करवटे राउंड मारते मारते बित जाता है नि कसा उटी है दिन के उजाले में काम ऐसा करिए कि रात को मूँ छीपाना ना पड़े और रात में आप सोए तो एक बार में आपकी निंद लग जाए आपके उपर है आप यदि जीवन को बदलना चाहते हैं तो आपको सतसंग से ही जीवन बदला जा सकता है घर स्वर्ग कैसे हो घर स्वर्ग बनता है आपस के ववहार से मन के कटूता को हटाने से गुर्देव जी कहा करते थे अपने मन को रुई की तरह धुन डालो रुई को धुनने के बाद में उसका गरदा गुबार नीचे चला जाता है और उसका जो रुई है हलका पन उपर आ जाता है अगधी घर में परिवार में टकराहट क संभावना हो रहा है एक दुसरे मन मोटा हो रहा है तो विचारों में परिवर्दन चाहिए जिस घर में जिस परिवार में आपस में भाई भाई देरान जठान साज बहु एक साथ मिल करके दो पहर का भोजन किया जाता हो मानो उस घर में रोज होली कते वार है और जिस घर में भाई-भाई आपस में देरान जिठान, साज बहू आपस में एक जगा सभी लोग खेत से, खल्यान से, आफिस से, ड्यूटी से, दप्तर से आने के बाद सभी लोग एक जगा इकठा हो जाते हैं और कट्ठा हो करके दिप प्रजुलित करके माता पिता की आरती उतार लिया करते हैं माता पिता के चल्णों में मत्था टेक लिया करते हैं और कुछ ग्यान चर्चा कर लिया करते हैं वानों उस घर में रोज दिपावली का तेवार है आप लोग साल में एक बार मनाती हैं आप लोग साल में एक बार दिपावली मनाती हैं साल में एक बार होली का पर्व मनाती हैं संद कहते हैं नित अमावस, नित संक्रांती रोज अमवस्या है, रोज संक्रांती का प्यवार है और जिस घर में खटखट चल रहा है जिस घर में भाई और भाई में नहीं बर रहा है देरान और जठान में नहीं बर रहा है उस घर में दिपावली को भी दिपावली का तेवार नहीं मनाया जाता उस घर में होली के तेवार में भी होली का तेवार नहीं मनाया जाता भोली के तेवहार में लोग दिप एक गुलाल ले करके दूसरे के माथा में लगाते हैं और प्रेम से गले मिलते हैं, मत्था टेकते हैं, चरणों में उनके मत्था टेकते हैं, आसिरवाद लेते हैं लेकिन जिस घर में खटखट की आवाज हो, जिस घर में टकरहाट हो, वहाँ भाई भी दुस्वन लगते हैं, माता पिता भी दुस्वन लगते हैं, और दुसरे से प्रेम करते हैं, अपने से वैर करते हैं, वह घर सुर्ग नहीं बन सकता है, वह घर सुर्ग नहीं बन सकता है, आदमी का मन बड़ा विचित्र है जब समुद्र में लहरे आती है समुद्र में जौर्भाठा के रूप में लहरे पानी आती है तो नस्दिक के गड़ों को भरके लवालब करते हुए आगे बढ़ता है पानी फिर से कहूं जब समुद्र में लहरे आती है तो नस्दिक के गड़ों को भर के लवालब करते हुए आगे बढ़ता है लेकिन आदमी का मन कैसा है? आदमी के मन नस्दिक वालों से प्रेम नहीं है अपने पुत्र उतना अच्छा नहीं लगता है अपने मित्र के पुत्र अच्छे लगते हैं अपने बहु बेटे अच्छे नहीं लगते हैं दुसरे के बहु बेटे अच्छे लगते हैं अपने माबाप अच्छे नहीं लगते हैं पडोसी वाले हैं वो अच्छे लगते हैं अपना भाई अच्छा नहीं लगता है जो दुसरे घर का आदमी है वो अच्छा लगता है अपना बहु अच्छा नहीं दुसरे के बहु अच्छे लगते हैं आदमी का मन दूर का ढोल सोहावन क्या घर स्वर्ग बन जाएगा क्या घर स्वर्ग बन जाएगा हम दुर वालों से प्रेम खर लेते हैं अपने करीबी के साथ में वैर बढ़ हाते चले जाते हैं हम जिन लोगों के साथ में जीना है उनके साथ में दुरत तक अभाव पैदा करते चले जाते हैं मा और पिता को सम्मान नहीं दे पाते हैं, अपने ही बच्चों को सम्मान नहीं दे पाते हैं, बुड़िहा माता पिता हो जाते हैं, लेकिन अपने बच्चे से उतना प्रेम से बात नहीं करते हैं, जितना प्रेम से अपने मित्र के बच्चे से प्यार से बात करते हैं, अपना दाइत भूल जाते हैं दुनिया के एश्वरिय साधन में, दुनिया के भौतिक प्राणी और पदार्थों में रात और दिन भूला रहता है, अपना जिम्मेदारी भी भूल जाता है, और अपने जिम्मेदारी भूल करके जीवन को अपना तबाह करते हैं, और साथ साथ आने वाले पिढ़ी का जीवन भी तबाह कर देते हैं कुछ लोग होते हैं ऐसे क्यों कह रहा हूं यह चीज अभी कुछ दिन पहले एक व्यक्ति है उधर धंतरी सैट का है उनका एज लगभग 55 साल का हो गया है 55 साल होने के बाद में अचानक उनकी पत्नी खतम हो गई तो उन्होंने तीन महना बाद फिर से साधी कर लिया तीन महना बाद साधी कर लिया उनके बच्चे हैं बड़े बड़े बच्चे के बच्चे हो गए हैं लेकिन उनका बुढ़ापा अभी जवानी बाची है 55-60 साल बाद कोई साधी करे समझदार नाम की चीज़ नहीं कौन किसे जुड़े हैं आप कबीर पंत से जुड़ा हूं कौन से सिख्चा है आपके पास उनके बच्चे कहते हैं साहब जी हमारे मम्मी जाने के बाद में हमारा कोई ठीकाना नहीं रहा गया है हमारे पिता जी को कोई जिम्मेदारी नहीं है बिस्तर से उड़ते हैं, एक डागी लेकर के घुमने चले जाते हैं, शुबा आते हैं, अपने ड्यूटी चले जाते हैं, साम को आते हैं, घर में एक घंटा रहते हैं, फिर डागी लेकर के घुमने चले जाते हैं, रात्री को भोजन करते हैं, फिर घुमने चले जाते हैं, ब तक कि उसकी कोई साधी नहीं हुआ है, तब तक अपनी जिन्दगी जी सकता है, हम जैसे बेचलर लोग अपनी जिन्दगी जीते हैं, बांकी कोई नहीं जी सकता है, अपनी जिन्दगी, साधी हो जाने के बाद में पती और पत्नी का जीवन होता है, व्यक्तिकत जीवन नहीं ह होता है पती पतनी के लिए जीता है और पती पतनी के लिए जीता है पती पतनी के लिए और पतनी पती के लिए जीता है साधी हो जाने के बाद एक दुसरे के लिए जीते हैं और जब बच्चे हो जाते हैं तो पतनी और पती पतनी का भी जीवन खतम हो जाता है सिर्फ बच्च के लिए जीते हैं only बच्चे के लिए जीते हैं बच्चे का ध्यान रखते हैं बच्चे का लालन पालन करते हैं बच्चे को सिख्षा देते हैं और कुछ माबाप होते हैं जो अपने दाइतों से वंचित रह करके अपने बच्चे को महत्व नहीं देते हैं अपने दुनिया के इश्वरिय दुनिया के वासनाओं में आज भी भड़िया दसान जीवन को नरक बनाए रहते हैं आज भी चिल्बिले बने रहते हैं आज भी मन चंचल बना रहता है बच्चे के बच्चे हो जाते हैं संत जन कहा करते हैं बच्ची के बच्चे हो गए पर भी जीवन नहीं बदला आज भी दुनिया के भौतिके स्वर्या में प्राणी और पदार्थों में चिल्बिले बन करके संसारिक वासनाओं में बहते जा रहे हैं कौन सा जीवन के सुन्दर घर कैसे सुर्ग बनेगा कम से कम आपके बच्चे हैं उनको अच्छा संसकार बच्चे को समय दीजिए करीब करीब आठ साल का लड़का उनके पापा से उनकी मुलाकात नहीं होती थी जादा जब उनका पापा घर में आता था रात्री को दस बजे ड्यूटी से अपने आपिस की ड्यूटी से तो उनका बच्चा सोया रहता था जब वो सुबा ड्यूटी जाता तो बच्चा सोया रहता था सुबा सुबा नव बजे फिर निकल जाता उनका बच्चा सोया रहता एक क्रिया कलाब कई सालों से चल रहा था उनका बच्चा आठ साल का बच्चा देखता है मम्मी से पुछते हैं पापा कहा गए तुम्हारे पापा डूटी चले गए उनके पापा से मुलाकात ही नहीं होती कई दिन एक दिन रवियार का दिन है और उसका बच्चे का बर्थडे था अपने बच्चे का बर्थडे था उन्होंने अपने पीता से पुछा पापा कल मेरा बर्थडे है आप रहोगे न उनका पापा बोलता है बेटा मैं नहीं रह पाऊँगा आप इसमें बहुत जरूरी काम है मेरा उनका बच्चा बोलता है पापा एक प्रस्ण करूँ हाँ पूछो तुम एक दिन में कितना खमाल लेते हो जनका प्रस्ण करूँ अज में कितना कर दो उनका बच्चा कहता है पापा तुम एक दिन में कितने रुपिय कमा लेते हो उनका पिता है वो एक दिन में दस घंटा ड्यूपि करता है और एक हजर रुपिय कमाता है उनका बच्चा बोलता है उनकी पिता बोलता है तुमको क्या मतलब है कितना पैसा कमाता हूँ, कहां से लाता हूँ, तुम्हारी सारी वैस्ता मैं कर रहा हूँ, तुमको पैसा से कितना कमाता हूँ उसे क्या वास्ता है बच्चा तो बच्चा चूप हो जाता है, फिर से पुछते हैं प्लीज पापा बता दो कहते हैं एक दिन में मैं एक हजार रुपय कमाता हूं और दस घंटे की डूटी में ओ दस एक हजार रुपय कमाता है उनका बच्चा कुछ देर चूप चाप रहता है उसके बाद में कहते हैं पापा मुझे पचास रुपय की जरुवत दोगे क्या फिर उनका पिता बोलता है तुम्हारी सारी वैस्था मैं करता हूँ जो चाहिए सब कुछ मैं लाता हूँ तुम पैसे को क्या करोगे बच्चा तो बच्चा चुप हो जाता है और अपने कमरे में चला जाता है कुछ दिर बाद उनके पिता को लगता है मैं बच्चे को फलतु डाड़ दिया वो बुलाता है प्यार से और कहता है लो पैसा वो पचास रुप्य निकाल करके देता है उनका बच्चा अपना एक भूलक रखा था जिसमें पैसा डालते हैं उसको क्या कहते हैं आप लोग सिखा सिखा वो रखा था वो ला करके गुला रखा था ला करके अपने पापा के पास तोड़ता है और अपने पापा के पास तोड़ता है उनके उनका बच्चा कहता है उनका पापा कहता है तुम्हारे पास आर्रेडी पैसा रखा है तुमने पैसा क्यों मांगा वो पैसा इकठा करता है और जोड़ करके उनके पास में दो सुरुपय हो जाता है अपने पापा के पास जा करके कहते हैं पापा आपको मैं दो सुरुपय दे रहा हूँ आपका मैं दो घंटा लेना चाहता हूँ आपका मैं दो घंटा लेना चाहता हूँ क्या आप मुझे दो घंटा समय देंगे उनका पापा बोलता है बेटा दो घंटा क्या मैं तुम्हारे लिए जीवन भर समय देने के लिए तैयार हूँ बताओ कहा जाना है उनका दिमाग कठीका ना आ जाता है क्यों आप अपने बच्चे के लिए आपके पास समय नहीं है आपके माबाप के लिए आपके पास समय नहीं है आपके पास डागी चलाने के लिए डागी को घुमाने के लिए समय है आपके पास मुबाइल चलाने के लिए समय है टीवी देखने के लिए समय है सिर्फ पैसा कमाने के लिए समय नहीं है जिन के लिए आप जीते हैं जिन के लिए आप पूरा जीवन का हर कमाई पाई पाई जोड़ करके कठा करते हैं उन बच्चों के संसकार के लिए आपके पास समय नहीं है क्या आपके बच्चे शुर्ग का जीवन जीएंगे कैसे आपके बच्चे संसकारवान होंगे, कैसे आपके घर स्वर्ग से स्वर्ग बनेगा, आप ही महसूस करिए, जिस घर में बच्चों को प्यान नहीं दिया जाता है, जिस घर में माबाप का सम्मान नहीं किया जाता है, वह घर स्वर्ग कैसे बनेगा, आपको अपने ही घर को सजाना और सवारना है आपको आपके अपने ही घर को सजाना सवारना है दुसरे की घर की बाते छोड़ दीजिए घर बनता है इट से पत्थर से चुना से सिमेंट से बनता है मकान बनता है लेकिन घर बनता है आपस के प्रेम से बनता है आपस के प्रेम से बनता है जदी घर तूटता है तो घर क्या तूटता है मकान नहीं तूटता है घर किस से तूटता है गरीबी से घर नहीं तूटता है घर तूटता है आपस के प्रेम कम होने से घर तूटता है और घर तूट करके बिखर जाता है एक जगह नए नए युवक का साधी हुआ उनकी पतनी आई घर पे पतनी आई घर पे देखा घर का सिस्टम ठीक नहीं है ना सोफा सेड़ है ना डाइनिंग सेट है कुछ भी सही नहीं लग रहा है घर में पुराना ढंका मकान बना हुआ है उनकी पतनी कहता है उनकी पतनी कहती है एजी यहां रहने का मन नहीं करता है यहां से हम लोग दूर चल करके सहर में रहते हैं उनके कहने पर उनका पती आता है और दूसरे जगह जाने के तयारी कर लेता है पूरा अपना कपड़े लित्ते सब पूरा पेकिंग कर लेता है इतन लों लों जाने की तयारी कर रहे हो कहां जा रहे हो वो बोल नहीं पाता है उनकी नյित एस दादा जी हमारे भाभी जी को हमारे घर का सिस्टम पसंद नहीं है घर में न liken सेट है ना बातरूम अच्छा बना है ना घर में रोंगरंगन हिआ है पुरान का रहा है उनका दाध जी कहता है इतनी छोटी सी बात को घर को तोड़ करके रख दोगे इतनी छोटी सी बात हम सब कुछ तो नहीं कर सकते लेकिन अभी हम बहुत कुछ कर सकते हैं और घर का अपना मालीक है वो घर का चाबी अपने तिजोरी का चाबी निकालता है और अपने बहु और बेटे को दे लेकिन घर को तूटने से बचा लेना घर नहीं तूटना चाहिए आप पैसे को महत्तों दोगे तो घर तूटेगा और धन को महत्तों दोगे तो घर तूटेगा जन को महत्तों देंगे आप लोग तो आपका घर बना रहा जाएगा आपका घर बना रह जाएगा घर बनता है आपस के प्रेम से प्रेम से मैं उस दिन भी कहा था यदि प्रेम सुकता है तो घर टूट करके बिखर जाता है जैसे पानी सुकने से पेड सुक जाता है वैसे ही प्रेम कम होने से घर परिवार के लोग आपस का प्रेम कम होने से एक दुसरे में वारताइं कम होती है घर टूट करके बिखर जाता है और घर ही नहीं टूटता है पुरे परिवार के नकसे बदल जाते हैं पुरा आपस का प्रेम छिन जाता है घर में कहना चाहिए सुना पड़ जाता है घर जि इस घर में माता पिता हो आपस में सास बहू हो देरान जठान हो आपस में एक दुसरी के चेहरे पे मुश्कान हो बड़े को सम्मान दिया जाता है वह घर सुर्ग बनता है वह घर सुर्ग बनता है इसलिए आप लोगों से मैं निवेदन करना चाहूंगा कि आपस का प्रेम इत अधना करिए कभी कभी लगता है कि मेरी गलती नहीं है पर भी मुझे गलत माना जा रहा है अपने गलती को स्विकार लिजे आप घर घर बन जाएगा कभी कभी लगता है कि मेरी बहान है मेरी देरान है मेरे जिठान है मेरे सास है मेरे सशूर है मेरे से बात नहीं कर रहे हैं मे के सासू मां है आपका कर्तव्य बनता है रिस्टों को बरकरार रखने के लिए कभी कभी अपनी गलती ना होती हुए भी जुक जाईए और अपने से बात करना शुरू कर दिजिए मैं कल भी कहा था जुकता वही है जिसमें जान होती है अकर्णा तो मुर्दों की पहचान होती है हम समझदार लोग है पढ़े लिखे लोग है और आपस में आज भी टूतू मैं मैं कर रहे हैं आपस में आज भी लड़ रहे हैं बच्चों के सामने लड़ रहे हैं कैसे बच्चे संसकारवान होंगे कैसे घर परिवार स्वर्ग बनेगा कैसे घर परिवार स्वर्ग बनेगा आपस में खाने पिनी की सभ्यता नहीं आई है आज भी कैसे घर स्वर्ग बनेगा कुछ बच्चे अपने माबाप की चर्ण इस पर सकरते है माता पिता बड़े प्रसंद नहों करके आसिरवाद देते हैं लेकिन कुछ माता पिता बच्चे इधर चर्ण इसपर से कर रहे हैं और माता पिता आसिरवाद भी दे रहे हैं मुँ में गुटका भरे हैं, गलगला रहे हैं, लाल लाल भरे हुए हैं दर से आसिर्वात भी दे रहे हैं तो खुन सा अशिर्वात देंगे गुटका काओ अच्छे अच्य लोगों को देखा गया है जो पढ़े हैं अपने को कहते हम पढ़े लिखे लोग हैं है गीन इतनी भी तमीज नहीं आ आई आस तक जीवन में गुटका भी नहीं छोड़ पाया, बिड़ी और सिक्रेट भी नहीं छोड़ पाया, अच्छे पढ़ ही लिखे लोग है, कभीर पंत से जुड़े हैं, राधा स्वामी से वेरागवन संतों से जुड़े हुए हैं, लेकिन सराव नहीं छोड़ पाये, लोग खाने पीने वाले हैं क्या दुनिया वाले लोग भी ना खाने पीने रहते हैं क्यों जीवन को नरक बनाते हैं आप क्यों आप गलाच चीजों का सेवन करते हैं क्यों आप एक अच्छे इंसानियत अपने एर नहीं दिखाते हैं आपके इंसानियत उन्य देखिए कटू सत्य कहना चाहूँगा जानवर जो होते हैं मानसा हरी जानवर उसके दांत नुकिला होगे उसके नाखु नुकिला होता है लेकिन इंसान साकर हरी है इसलिए उसका नाखु नुकिला नहीं होता उसका दात नुकिला नहीं होता मांसा हरी जानमर को आप घांस दोगत नहीं खाएगा मर जाएगा लेकिन खाएगा नहीं सेर के सामने कितना ही हरा हरा घांस डाल दो सेर मर जाएगा लेकिन घांस को टच भी नहीं करेगा और जो गाय है उनके पास कितना ही ताजा ताजा मांस डाल दो गाय मर जाएगी लेकिन मांस नहीं खाएगी खाएगी तो घांस खाएगी तो घांस खाएगी इंसान कैसा है, क्या है, आप लोग जानी है, मैं नहीं कहांगा क्या है, कैसे हैं आप लोग जानी है जो अपने को गिंते ही, इसमें कबीर का विचार इसी पर चोट रहता है और सराब पीने वाले से निवेदन है सराव पिने वाले सिर्फ सराव नहीं पीते हैं आत्मी बंदों माबाप की मुस्कान छी लेते हैं माबाप की जीने की जो चमता होती है उसाह मन का उसाह भी पी जाते है बच्चे की जो उडान भरने की चमता होती है वो भी पी जाते है आपके बच्चे सोचते हैं मैं IPS अपसर बनूँ कुछ पढ़ूँ लिखूँ कुछ अच्छा से नवकरी करूँ जब जब कोई माता कोई पिता सराव पिकर के जाता है घर में तब दब उनके बच्चे सोचते हैं इन सरावियों की बीच में मैं कैसा पढ़ाई लिखाई करूँ मैं कैसा विकास करूँ जब जब आप सराव पिकर के जाते हैं घर में तो जो उनके उडान भरने की छमता होती है जो बड़ी बड़ी च्छाएं और तमन्नाएं होती है कि मैं जो कुछ करूँ वह मिट्टी पलीद होता चला जाता है मिट्टी पलीद हो जाता है वह बच्चा विकास नहीं कर पाता है सरावी सराव पिते हैं लेकिन जहलते हैं घर के माताईं सरावी सराव पिते हैं जहलते हैं माता पिता दुनिया वाले कहते हैं के बच्चे सराबी निकल गए, दुनिया वाले कहते हैं के पती सराबी निकल गए, दुनिया वाले कहते हैं के माबाप सराबी निकल गए, क्यों अपने जिन्दगी के साथ, साथ, तीन पिढ़ी के जिन्दगी को बरबाद करते हैं, कोई सराब पिता ह अपना जीवन बरबाद करता है आत्मी बंदों अपने बच्चों से प्रेम करना सीखिए अपने बच्चों से प्रेम करना सीखिए अपने माबाप से प्रेम करना सीखिए कल भी इस पर मैं खास इस पर बहुत कहता हूं कि माबाप को सम्मान करना सीखिए एक जगा कोई संद कह जासों है ती on aaj T powiedzieć उनके विवाह ओने के बाद में गी कहा है फिलसände और मखन का मख़ना पटाने के बाद में यहांगा उसको ले जा रहे थी रहन्प कमरे में मकषन का घड़ा छूट जाता है और घी पूरा बरबाद हो जाता है घी पूरा बरबाद हो जाने के बाद में घर के मालकीन है बहू उनकी सासो मा आती है कहती ही बेटा तुमको चोट तो नहीं लगा जला तो नहीं उनकी बहू बोलती है मा मुझे चोट भी नहीं लगा जला भी नहीं लेकिन घी बरबाद हो गया उनकी बहु वो उनकी मां बोलती है बेटा घी हम फिर से बना सकते हैं लेकिन तुम सुर्वक्षित हो बहुं बड़ी बात है कुछ वर्सों के बाद 30-40 साल बाद वही बुड़िया मां की वही सासु मां की तबियत खराब होता है और बेड रेश्ट है शि सफाई करने में उनकी मां उनकी बहु बोल उनकी बेटी बोलती है मां जब जब मैं टटी पिसाफ की सफाई करते हूं माता जी की सासु मां की तब तब मुझे घी की सुगंद आती है दुरगंदी नहीं आती है घी की सुगंदी आती है क्यों पूरा घट ना बताती है क्या इतना प्रेम होने के बाद घर टूट करके बिखरेगा। एक व्यक्ती गुजरात के है। वो अमेरिका में रहते हैं। अमेरिका में रहते हैं, उनकी बेटी रहती है गुजरात में। और जब जब गुजरास से आती है, तब तब अपने बेटी को बेलती है, बेटी कभी हमारे साथ अमेरिका चलोगी, बेटी हमारे साथ कभी अमेरिका चलोगी, उनके बेटी बोलती है, हाँ मा कभी चलोगी, उनकी सासु मा बोलती है बेटी तुमको तुम्हारी मा कह रही है अमेरिका जाने के लिए तुम अपना तयारी कलो बीजा पासपर तो बना हुआ है तुम भी चले जाओ कुछ दिन घुम करके आ जाओ तो उनकी बहु क्या बोलती है मा मा मुझे बोलती है उपर से कि तुम मेरे साथ अमेरिका चलो लेकिन मा कभी नहीं चाहती है कि मेरी बेटी अपनी सासु मा को छोड़ करके मेरे साथ अमेरिका जाए मेरी मा यही चाहती है कि मेरी बेटी मेरे में अपने सासों मा के साथ सिवा करते रहे क्या ऐसे घर में सुर्गा नहीं बनेगा एक उधारा नौर्दों फी अपनी बास समाप्त करूँ एक जगा एक नए नए घर है उसमें बहु की साधी हो जाने के बाद वो कपड़ा लेने के लिए जाती है तो सेट से कहती है वो मुझे कपड़ा दिखा दो और सेट पूछते हैं कहां से आये हो तो पूछते हैं अपना घर का परिचाए बताते हैं बंद कर दीजी बोले सब्देव की जय पूछते हैं पूछते हैं मैं कह रहा था वो बेटी कपड़ा लेने के लिए सेट के दुकान में जाती है और सेट उनका परिचाए पूछते हैं मैं इस घर से आयूँ बताती है बताने के बाद कपड़ा दिखाते हैं तो कहते हैं इतने के कपड़ा पहले दिखाते हैं दस हजार का फिर 8000, 4000, 6000, कम होते होते 2000, कहते हैं वो घर के बहु बोलती है, सेड़ जी इससे कम का कपड़ा नहीं है, मुझे एकदम सधारण से कपड़ा चाहिए, सेड़ जी बोलते हैं एक काम करो, इन कपड़ों को छोड़ दो, अपने सासुमा को भेज देना, उनकी सासुमा आती है, द उनकी घर की सासुमा बोलती है, इससे अच्छा कपड़ा नहीं है, आपके पास, वो अच्छी से अच्छी कपड़ा खरीद करके, साड़ी खरीद करके ले जाती है, और ले जा करके अपने बहु को देती है, उनकी बहु बोलती है, मा, मेरे पास कपड़ों की कमी नहीं है, म लेकिन इतने महंगे कपड़े क्यों लाएं मुझे सधारन सा कपड़ा चाहिए था घर में रहती हूं तो बस उस समय विच करने के लिए सधारन सा मुझे कपड़ा चाहिए था इसलिए मैं सधारन सा कपड़ा ले रही थी लेकिन सेड़ जी आपको भेजने का है लेकिन आपने इतने भंगे कपड़े क्यों लाए सासुमा क्या बोलती है सासुमा बोलती है बेटी महत तो कपड़े का नहीं है महत तो तुम्हारा है तुम अच्छे कपड़े पहनो अच्छे रहो अच्छे जीवन जीओ इसका महत्वा है पैसा तो आएगा और चला जाएगा इसका कोई महत्व नहीं है क्या ऐसे घर में स्वर्ग नहीं होगा इसलिए आप लोगों से निवेदन करना चाहूंगा कि आपस में प्रेम माबाप का सम्मान करना मद भूलिये आपकी बेटी तो आपकी ही बेटी है आपकी बहु को जिस दिन अहसास हो जाए कि मेरी सच में असली माता पीता मेरे सास ससुर है उस दिन आपका घर स्वर्गमय बन जाता है बस इतना कहकर अपनी वानी को भी राम देता हूं बोलिये सत्गुरु देवा की जै